नमस्कार दोस्तों, वापस से एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। और ये जो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर आप एक स्मार्टफोन यूजर हैं, android यूजर हैं। दोस्तों, अगर आपका स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा पुराना हो गया है या आपके स्मार्टफोन के जो कैमरा है वो उतना अच्छे तरीके से काम नहीं करता है, आपकी जो पिक्चर क्वालिटी है, जो आप इमेज लेते हैं, फ़ोटो खींचते हैं, वो उतने अच्छे तरीके से नहीं आ पा रहा है, तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करिए। इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसा थर्ड पार्टी एप्लीकेशन बताने वाला हूँ, ऐसे पांच एप्लीकेशन जिनकी मदद से आप अपने पिक्चर क्वालिटी को बहुत हद तक सुधार सकते हैं। तो अगर आपका स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा पुराना है और उसका कैमरा उतने अच्छे तरीके से काम नहीं करता है तो ये पांचों एप्लीकेशन ज़बरदस्त होने वाले हैं और उनको यूज़ करने के बाद से आपका जो इमेज है, जो आप फोटो खींचेंगे, वो बहुत ज़्यादा हाई फाई हो जाएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं और एक एक एप्लीकेशन के बारे में जानते हैं कि उस एप्लीकेशन से हम कैसे फ़ोटो को क्लिक कर सकते हैं इंस्टॉल करके। तो चलिए शुरू करते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर एक ही एप्लीकेशन के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं बगल में मोबाइल का स्क्रीन आ चुका है और सबसे पहला जो एप्लीकेशन हमने यहाँ पे लिया है उसका नाम है पिक्सटिका करके, और पिक्सटिका कैमरा एंड एडिटर। और ये जो एप्लीकेशन इसको इंस्टॉल करने के बाद से आप फोटो भी क्लिक कर सकते हैं, साथ साथ अगर आप उसके अंदर एडिटिंग करना चाहते हैं थोड़ी बहुत तो आप एडिटिंग भी कर सकते हैं। बात करें अगर इसकी रेटिंग की तो 4.1 की इसको रेटिंग मिली हुई है। इकसठ एम बी का एप्लीकेशन है, थोड़ा सा भारी हो सकता है और अभी बिल्कुल नया एप्लीकेशन है, सिर्फ और सिर्फ 5 लाख इसको डाउनलोड किया गया है। फीचर की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बहुत सारे फीचर आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा गया है कि great photo and video editor plus a professional camera. तो अगर आपके स्मार्टफोन का कैमरा उतने अच्छे तरीके से काम नहीं करता है तो आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके सब कुछ यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं, ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट या जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें आपको दी गई हैं मैनेज करने के लिए। तो इससे क्या है कि आप अपने स्मार्टफोन को अच्छे तरीके से मैनेज कर पाएंगे कैमरे को। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा फीचर इसके अंदर आपको मिल जाता है 360 डिग्री का, और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाती हैं। अगर आप अलग-अलग कलर में, अलग-अलग बैकग्राउंड में आप करना चाहते हैं, रिप्लेस करना चाहते हैं बैकग्राउंड को, पोर्ट्रेट मोड अगर आपके स्मार्टफोन में नहीं है तो इस एप्लीकेशन की मदद से वो चीज़ हो जाएगी। और एक तरह से काफ़ी अच्छा खासा एडिटर भी है, वीडियो एडिटर है, टाइम लैप्स इसके अंदर आप लगा सकते हैं। एक तरह से वीडियो को अगर आपको एडिट करना है हल्का फुल्का तो वो भी आप काम यहाँ पे कर पाएंगे। बहुत सारा स्टिकर इसके अंदर आपको मिल जाता है, फिल्टर मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छा खासा इसके अंदर फीचर मिल जा रहा है आपको। बहुत सारा टूल यहाँ पे आपको मिल जाएगा और भी फ़ोटो ऐड करने के लिए मिल जाएगा। और यहीं पे अगर आप इससे पीडीएफ बनाना चाहते हैं, पीडीएफ भी आप बना सकते हैं और थोड़ा बहुत और भी जो चीज़ें करनी है आप कर सकते हैं। तो एक तरह से ये जो एप्लीकेशन है दोस्तों कंप्लीट एक बेस्ट एप्लीकेशन है, स्पेशली कैमरा के लिए। और अगर आप फोटो एडिट करना चाहते हैं, थोड़ा बहुत वीडियो आपको एडिट करना है उसके लिए भी, तो कमाल का एप्लीकेशन है, इसको ज़रूर आप इंस्टॉल करके यूज करिए। दोस्तों बात करें अपने दूसरे एप्लीकेशन की तो वो है कैमरा 360। जैसा कि आप यहाँ पे आप इसका लोगो देख सकते हैं और ये भी एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा फेमस है। 4.2 की इसको रेटिंग मिली हुई है, एक सौ बाईस एम बी का एप्लीकेशन होने वाला और 100 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड है। और ये कैमरा एप्लीकेशन भी है, साथ ही साथ फोटो एडिटर भी है और इसमें बहुत सारे फीचर आपको मिलेंगे। तो यहाँ पे फीचर की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कैमरा यहाँ पे आपको मिल जाएगा काफ़ी अच्छा खासा और इसके अंदर बहुत सारा एडिटर भी मिल जाता है जिससे आप फिल्टर आप लगा सकते हैं, पोर्ट्रेट कर सकते हैं, पेंटिंग आपको बनानी है, फोटो को ब्लर करना है, करेक्शन करना है, एडजस्ट करना है, ब्राइटनेस को, कॉन्ट्रास्ट को, सेचुरेशन को, वो सब कुछ इसके अंदर आप कर पाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा भी गया है रियल टाइम फिल्टर इफेक्ट इसके अंदर मिल जाएगा। तो एक तरह से काफ़ी अच्छा खासा एप्लीकेशन होने वाला है। ए टू जेड सारी चीज़ें इसके अंदर आपको मिल जाएंगी जो एडिट करने के लिए चाहिए और बहुत सारे स्टिकर भी यहाँ पे मिल जाते हैं। तो ये जो एप्लीकेशन ये भी कमाल का एप्लीकेशन है स्पेशली कैमरा के लिए। बाकी अगर आपको फोटो एडिट करना है तो उसके लिए भी, तो अगर आप इसको यूज़ करना चाहें इंस्टॉल करके आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट फ्री है, प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा। दोस्तों बात करें अपने तीसरे एप्लीकेशन की, उसका नाम है footage camera two pro H D cam. और यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल ये कैमरे का सिंबल इसका बना हुआ है। फोर पॉइंट वन की इसको रेटिंग मिली है और दो हज़ार तेईस का ये एप्लीकेशन है। दस एम बी का एप्लीकेशन है, बहुत छोटा है और दस मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड किया गया, यानी कि एक करोड़ से ज़्यादा लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। बात करें अगर इसके फीचर की तो इसमें भी बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं आप बेहतर पिक्चर क्वालिटी के साथ बना सकते हैं, टाइमलेस का ऑप्शन मिलेगा। स्लो मोशन में अगर आप वीडियो बनाना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। और एच डी आर प्लस का मोड मिल जाता है, यानी कि कैमरा आपका कैसा भी हो स्मार्टफोन का, जो पिक्चर क्वालिटी है वो यहाँ पे सुधर जाने वाली है। पैनोरमा मोड मिल जाएगा, हाई क्वालिटी में फ़ोटो और वीडियो शूट आप यहाँ पे कर पाएंगे। और बहुत सिंपल इसका यूजर इंटरफेस है, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर आपको मिल जाती हैं और बहुत सारी सेटिंग के साथ भी मिलेगा, जिससे आप अपने वो फ़ोटो को, अपने जो कैमरे को बेस्ट आप बना सकते हैं यहाँ पे। तो एक तरह से ये जो एप्लीकेशन ये भी बहुत ज़्यादा ट्रस्टेड है, बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला है। तो अगर आपके स्मार्टफोन का कैमरा उतना अच्छा नहीं है, आपको फोटोग्राफी करनी है तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको भी इंस्टॉल करके। दोस्तों अगला जो एप्लीकेशन हमने लिया है उसका नाम है ओपन कैमरा और ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये जो एप्लीकेशन है दोस्तों बहुत कमाल का होने वाला है, स्पेशली खास करके यूट्यूब क्रिएटर्स के लिए भी, क्योंकि इस एप्लीकेशन की मदद से आप वीडियो शूट कर सकते हैं बहुत आसानी से। और अगर आपके स्मार्टफोन में कॉलर माइक सपोर्ट नहीं करता है वैसे डायरेक्टली, तो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद से कॉलर माइक भी सपोर्ट करने लगेगा। फोर पॉइंट वन की इसको रेटिंग मिली हुई है और ये भी पचास मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड है। और इसको मैं दो तीन सालों से यूज़ कर रहा हूँ, इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसमें भी बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। यहाँ से आप स्टोरेज देख सकते हैं कितना स्टोरेज है और जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कैमरे के अंदर रेजुलेशन आपको कैसा सेट करना है, ब्राइटनेस आप कैसा सेट करना चाहते हैं, ऑटोमेटिक या डिफ़ॉल्ट, सब कुछ इसके अंदर आपको मिलेगा। और इस एप्लीकेशन से सिर्फ आप फ़ोटो ही नहीं शूट कर सकते हैं, वीडियो अगर आप रिकॉर्ड करना चाहें पिक्चर क्वालिटी की बढ़िया पिक्चर क्वालिटी के साथ, तो आप उसको भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। और ये जो वीडियो अभी रिकॉर्ड हो रही है ये ओपन कैमरा के अंदर ही रिकॉर्ड हो रही है। तो इस तरह से ये जो एप्लीकेशन है बहुत कमाल का एप्लीकेशन है। अगर आप इसको यूज़ करना चाहें इंस्टॉल करके तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों बात करें अपने पाँचवें और सबसे लास्ट एप्लीकेशन की, तो उसका नाम है कैमरा और फोटो एडिटर कॉलेज। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सौ मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड है ये एप्लीकेशन, बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला है। बानवे एम बी का ये एप्लीकेशन होने वाला है और दो मिलियन से ज़्यादा लोगों ने इसका रिव्यू किया है, रेट किया है और फोर पॉइंट थ्री की इसको रेटिंग मिली है। तो आप सोच सकते हैं बहुत ज़बरदस्त ये एप्लीकेशन होने वाला है। बात करें अगर इसके फीचर की तो इसमें भी आप देख सकते हैं, इसमें आपको बहुत सारा फिल्टर मिल जाएगा, अलग-अलग तरीके का इफेक्ट मिल जाएगा। ब्यूटी कैमरा है, लेंस की अगर बात करें तो बहुत सारा लेंस इसके अंदर आपको मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा फोटो एडिटर में बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर आपको मिलेंगी। और ब्यूटी यहाँ से आप मैनेज कर सकते हैं आपको कैसा चाहिए। और एक तरह से बेस्ट फोटो एडिटर ये एप्लीकेशन होने वाला है। बॉडी अगर आप शेप कम या ज़्यादा करना चाहते हैं वो आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। तो एक तरह से ये भी काफ़ी कमाल का फोटो एडिटर एप्लीकेशन और स्पेशली कैमरा एप्लीकेशन है। तो अगर आप इसको यूज़ करना चाहें इंस्टॉल करके आप इसको भी यूज कर सकते हैं। तो ये ऐसे पांच एप्लीकेशन है और इस तरह के बहुत सारे एप्लीकेशन, हज़ारों एप्लीकेशन है जो आगे आपको धीरे धीरे बताए जाएंगे और समय के साथ। तो वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपके स्मार्टफोन का कैमरा उतना अच्छा से काम नहीं करता है और बेहतर पिक्चर क्वालिटी के साथ चाहते हैं तो इनमें से किसी भी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करके यूज़ करना शुरू कर दीजिए, क्वालिटी सुधर जाएगी। तो वीडियो का अंदर इतना ही, मिलते हैं दूसरी नई वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।